नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। आज हम लोग अष्ट आहार विधि विशेषायतन का दूसरा पार्ट देखेंगे, अर्थात सेकंड पार्ट के बारे में बात करेंगे। हम लोगों ने इससे पहले बात किया था प्रकृतिकरण संयोग, राशि और देश। तो कहने की हम लोगों ने इन पांच पॉइंट के बारे में इससे पहले के लेक्चर में अष्ट आहार विधि विशेषायतन के पार्ट वन में हम लोगों ने बात कर लिया है। आइए बात करते हैं उसके बाद अब जो लास्ट के तीन जो उसके फैक्टर है उसमें है आपका काल, Upyog santha एवं Upyokta. एक एक करके हम लोग उसके बाद, बाद बारे में बात करेंगे। तो यहाँ देख रहे होंगे काल, काल का मतलब होता है टाइम या समय, अर्थात पर्टिकुलर अलग अलग अर्थों में यहाँ काल का अर्थ लिया गया है। तो देखेंगे यहाँ पर कालो ही नित्यग, कालो काल किसे कहते हैं? काल जो होता है नित्यग होता है और अवस्थिक होता है। यहाँ देखेंगे काल के दो अर्थ में, दो अर्थों में इसको उपयोग किया गया है। काल नित्यग और अवस्थिक होता है। अवस्थिकस तत्र अवस्थिको विकार अपेक्षा, जो अवस्थिक काल होता है, जो अवस्थिक काल होता है वो विकार की अपेक्षा करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि काल जो होता है दो प्रकार के होते हैं एक तरह से देखा जाए। काल यहाँ पर अष्ट आहार विधि विशेषायतन के अंतर्गत जो काल होता है नित्य और अवस्थिक होता है, पदार्थ विज्ञान में आप पढ़ते हो। साथ ही साथ जो अवस्थिक काल होता है वो विकार की अपेक्षा करता है, और नित्यक जो क्या होता है, नित्यक काल ऋतु सात्म्य अर्थात ऋतु सात्म्य की अपेक्षा करता है। तो ये आपके एमसीक्यू में बन जाता है डायरेक्ट प्रश्न। तो यहाँ देखेंगे चरक विमान स्थान का ही रेफरेंस है कि काल नित्य अवस्थिक होता है। जैसा कि देख रहे हैं काल दो प्रकार के होते हैं, नित्य और अवस्थिक। और अवस्थिक काल जो है विकार की अपेक्षा करता है, मतलब विकार की कंडीशन को अवस्थिक काल कहते हैं, विकार की अवस्था है तो उसको हम सिंपली अवस्थिक काल, अवस्थिक काल कहते हैं। और नित्य काल क्या होता है, ऋतु सात्म्य की अपेक्षा करता है, ऋतु सात्म्य की अपेक्षा करता है आपका नित्य काल। ये तो बात आचार्य चरक ने कही कि काल जो है नित्य अवस्थिक होता है, अवस्थिक जो होता है विकार की अपेक्षा करता है, और नित्यक जो होता है वो ऋतु सात्म्य की अपेक्षा करता है। अब बात करते हैं आचार्य चक्रपाणि ने। आचार्य चक्रपाणि ने जो है कि क्या बोला है, इन्हीं नित्य और अवस्थिक काल के अलग थोड़ा सा डिफरेंट अर्थ बोला है कि जो नित्य काल होता है वो अहोरात्र आदि, मतलब दिन और रात्र को उन्होंने क्या बोल दिया है, आचार्य चक्रपाणि ने नित्यक को क्या बोला है, अहोरात्रि। अहोर मतलब होता है दिन, रात्रि मतलब रात्रि होती है, दिन और रात से संबंधित जो समय होता है उसको उन्होंने बोला है। नित्यक होता है कि मतलब दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, दिन के बाद रात, ये कहीं ना कहीं नित्य है हमेशा, मतलब रात्रि के बाद दिन या दिन के बाद रात्रि, इस तरह की चीज़ें होती रहती है, इसलिए उसको बोला है नित्य काल मतलब अहोरात्रि आदि। और जबकि अवस्थिक काल का जो मीनिंग या अर्थ लिया है आचार्य चक्रपाणि ने, रोग की अवस्था, उन्होंने क्या कहा, अवस्थिक मतलब रोग की अवस्था एवं बाल युवा एवं वृद्धावस्था। तो साथ ही साथ उन्होंने रोग की अवस्था के साथ साथ बाल्यावस्था, युवावस्था, वृद्धावस्था, ये तीन अवस्थाएं होती है, उसको किसमें रख दिया, अवस्थिक काल में रख दिया। तो कहते हैं ना कौन सी अवस्था है, बाल्यावस्था है, युवावस्था है, वृद्धावस्था है। साथ ही साथ रोग की अवस्था को भी उन्होंने अवस्थिक काल के अंतर्गत इंक्लूड कर दिया है आचार्य चक्रपाणि ने, ये थोड़ा सा अलग बता दिया। अब देखेंगे अवस्थिक काल में जिस जिस रोग से मनुष्य पीड़ित होता है, तो सिंपली हम कहते हैं ना कि अवस्थिक काल में, अवस्थिक काल में क्या कर रहे हैं, रोग की अवस्था भी इंक्लूड कर दिया चक्रपाणि ने। अर्थात अवस्थिक काल में जो मनुष्य जिस रोग से पीड़ित हो रहा है, अवस्थिक काल में जिस रोग से मनुष्य पीड़ित होता है और उसी रोग के अनुसार आहार का सेवन करता है। मतलब कि डिपेंड करता है किस तरह की उसको व्याधि हुई है, उसी के अकॉर्डिंग उसको व्याधि को शमन करने के लिए, व्याधि को नाश करने के लिए कहीं ना कहीं उस तरह के आहार का सेवन करता है। आइए बात करते इसी प्रकार, अभी तो हम लोग ने बात किया कि अभी अवस्थिक की बात किया, अब बात करते हैं नित्यग। नित्यक क्या है देखेंगे, नित्यक। इसी प्रकार नित्यक काल को ऋतु साथ में बोला गया, अर्थात ऋतुओं के साथ में बोला गया। तो किस तरह से ऋतु साथ में के अनुसार द्रव्यों का चयन करना चाहिए। जैसे हेमंत ऋतु में गुरु आहार, तो गुरु आहार का मतलब कि गुरु मात्रा, गुरु उसके गुरु, गुरु द्रव्य लेना चाहिए और गुरु मात्रा अर्थात ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में भी लेना चाहिए। क्यों लेना चाहिए? क्योंकि हेमंत ऋतु में क्या होता है, अग्नि प्रबल होती है, अग्नि तीव्र होती है हेमंत ऋतु में, इसलिए जो भी आहार की मात्रा हो या आहार का जो नेचर हो, कहते हैं ना कि प्रकृति हो, अर्थात लघु और गुरु, तो कहीं ना कहीं गुरु आहार गुरु मात्रा में और गुरु नेचर में भी लेना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं हम लोग Upyog santha. Upyog santha का अर्थात रूल ऑफ यूज। तो रूल ऑफ यूज नाम से जैसा कि पता है हम लोग को, अर्थात उपयोग करने के नियम। तो देखेंगे इसमें क्या है, Upyog santha तु उपयोग नियम सजीर्ण लक्षणम आपेक्ष। तो यहाँ पर देखेंगे कि जो ये अष्ट आहार विधि विशेषायतन है, इसका हर एक पॉइंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो सिंपली दे देगा कि उपयोग नियम टू, उपयोग का नियम कहलाता है Upyog santha, या दे देगा कि Upyog santha है तो उपयोग का नियम, चार ऑप्शन आपके पास दे देंगे। तो देखेंगे कि उपयोग का नियम ही को हम लोग Upyog santha बोलते हैं, अर्थात रूल ऑफ यूज इसी को बोलते हैं, उपयोग के नियम को बोलते हैं। साथ ही साथ देखेंगे कि सहजीर्ण लक्षणम अपेक्षा, ये किसकी अपेक्षा करता है, ये किसका उम्मीद करता है। तो ये क्या करता है, ये पचे हुए जीर्ण लक्षण मीन्स जो भी भोजन किया गया है, मतलब भोजन जो पहले का किया गया भोजन वो अगर पच जाएगा तो उसकी अपेक्षा करता है कि जब पच जाएगा, जो भोजन पचने का जो लक्षण जब, जब तक शरीर में नहीं आएगा तब तक ये उपयोग नहीं किया जाएगा, ये Upyog santha कहलाता है। अर्थात उपयोग का नियम Upyog santha कहलाता है, अर्थात भोजन करने का नियम कहलाता है। पचे हुए, यह पचे हुए आहार के लक्षणों की अपेक्षा करता है। तो यहाँ इसका मीनिंग ये है कि पचे हुए आहार के लक्षणों की अपेक्षा करता है। आचार्य चक्रपाणि ने कहा है कि Upyog santha का अर्थ कर्तव्य अकर्तव्य से लिया है। तो कर्तव्य और अकर्तव्य का मतलब क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि अगर हम लोग रात्रि का खाया हुआ खाना, रात्रि का भोजन किया हुआ अगर वो पच जाता है तो पचने के पश्चात जो शरीर में लघुता होती है, शरीर में बल की प्राप्ति होती है, और जो एक खाने की इच्छा होती है, ये सब इच्छाएं जागृत होती है। लेकिन अगर यही चीज़ें अगर खाना भोजन न पचे, रात्रि का खाया हुआ अगर किसी भी वजह से मंदाग्नि की वजह से, कारण कुछ भी हो सकता है, अगर भोजन न पचे तो आप देखते हैं कि शरीर में भारीपन रहता है, मलबद्धता होती है, अर्थात पेट नहीं साफ होता, कॉन्स्टिपेशन की स्थिति बनी रहती है। साथ ही साथ आपको हमेशा निद्रा की अवस्था होती है और शरीर में भारीपन होता है, सिर में भारीपन होता है और इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये चीज़ एनालिसिस करने के बाद ही भोजन करना चाहिए। तो ये कौन बताएगा? ये बताएगा आपका सेवन पॉइंट Upyog santha अर्थात रूल ऑफ यूज बताता है। चक्रपाणि ने कहा है कि Upyog santha का अर्थ कर्तव्य और अकर्तव्य से, अर्थात भोजन पच गया है तो क्या कर्तव्य है, भोजन नहीं पचा है तो क्या कर्तव्य है, इस तरह की बात करते हैं। अर्थात क्या उचित है क्या अनुचित है। तो वही हम बात कर रहे हैं कि भोजन पचने पे क्या उचित है, क्या करना चाहिए, और भोजन न पचने पर क्या नहीं करना चाहिए, ये आचार्य चक्रपाणि ने उसका अर्थ लिया है। अर्थात भोजन जिस काल में, भोजन किस काल में, मतलब कौन से काल में पाचन हुआ है, कितनी मात्रा भोजन किस काल में लेना चाहिए, साथ ही साथ कितनी मात्रा में लेना चाहिए तथा किस स्थिति में ग्रहण करना चाहिए, इसका ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। तो भोजन का एक निश्चित काल होता है। जैसे हम लोग कहते हैं कि रात्रि का खाया हुआ भोजन अगर सुचारू रूप से पक, पच गया है, अगर पचने का लक्षण आ गया है, और तो क्या होगा कि जो भी समय सुबह का होता है उसके बाद भोजन का नियम होता है, समय होता है। मान लीजिए कि अगर रात्रि का भोजन नहीं पचा है तो क्या करते हैं कि ऐसा नहीं कि रात्रि का भोजन नहीं पचा है तो फिर हम उसको सुबह फिर से खाना खाएंगे, नहीं, खाना नहीं खाएंगे। क्यों नहीं खाएंगे? क्योंकि हम वेट करेंगे कि वो जो रात्रि का पहले का किया भोजन वो अच्छे से पच जाए, तो अर्थात अब रात्रि न खा के उसको वेट करेंगे, दूसरे काल में अब खाएंगे। तो ये कहता है कि भोजन किस काल में, कितनी मात्रा में तथा किस स्थिति में ग्रहण करना चाहिए, इसका ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है। अब देखते हैं आहार विधि का पूरा पूरा विवेचन करना ही Upyog santha के अंतर्गत आता है। तो कहीं ना कहीं हम पूरी घुमा फिरा के यही बात कर रहे हैं कि भोजन किस स्थिति में लेना चाहिए, भोजन लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, कितनी लेना चाहिए और किस स्थिति में ग्रहण करना चाहिए। इस तरह का पूरा जो ज्ञान है हम लोग को Upyog santha अर्थात रूल ऑफ यूज के थ्रू पता चल जाता है। आइए हम लोग लास्ट पॉइंट की बात करते हैं, Upyokta. Upyokta अर्थात यूजर। तो यहाँ पर अभी जो अष्ट आहार विधि विशेषायतन की बात चल रही थी, इसका जो लास्ट पॉइंट है Upyokta, अर्थात जो भोजन ग्रहण करता है व्यक्ति, यूजर है, उसके बारे में यहाँ पर बातें की गई है कि Upyokta पुनः आहारम उपयुक्त यदा यदायत्तम ओक सात्म्यम, अर्थात Upyokta उसे कहते हैं जो स्वयं आहार द्रव्यों को ग्रहण कर या सेवन करता रहता है या उपयोग करता है, जिसके अधीन ओक सात्म अर्थात शरीर सात्म होता है। लगातार आहार विशेष के सेवन से वह सात्म्य हो जाता है। तो यहाँ पर एक शब्द आया ओक सात्म्य। सिंपली हम लोग Upyokta मतलब जो भोजन ग्रहण करता है या जो भोजन का उपयोग करता है उसको Upyokta कहते हैं, यूजर कहते हैं। तो यहाँ पर एक टर्म आया ओक सात्म्य। दो तीन टर्म होते हैं, सात्म्य, असात्म्य, ओक सात्म्य। तो सात्म्य का मतलब होता है स प्लस आत्म। स मतलब स प्लस आत्म मतलब कि जो चीज़ हम कुछ भी खाए वो हमारे लिए बेनिफिशियल हो, हमारे लिए पथ्य हो, हमारे लिए लाभकारी, उसको बोलते हैं सात्म्य। दूसरा होता है असात्म्य, हमने कुछ चीज़ खाया हमें पचा ही नहीं, हमें नुकसान कर गया, उसको बोलते हैं असात्म्य। और तीसरी पॉइंट होती है ओक सात्म्य। जैसे जो असात्म्य चीज़ें हैं जो हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं होती है, लेकिन अगर उनको हम थोड़ा-थोड़ा मात्रा में अगर ग्रहण करना शुरू कर दे तो धीरे-धीरे बॉडी उसको एडजस्ट कर जाती है। उस कंडीशंस में अगर जब वो हमारे लिए नुकसान नहीं देती है और हम वो जो हानिकारक चीज़ें का सेवन करते रहते हैं लेकिन हमें हमारे लिए कोई नुकसान नहीं करती है, तो उसको हम लोग ओ के साथ में बोलते हैं। अगर इसका मतलब बॉडी उस पर एडजस्ट कर गई है। जैसे छोटा सा एग्जाम्पल बताएंगे, जैसे आपने देखा होगा कि एक विष कन्याएं का वर्णन, जैसे अष्टांग हृदय, अष्टांग संग्रह जो भी पढ़ते होंगे वहाँ विष कन्या का रेफरेंस आता है। तो वहाँ पर बोला गया है कि जो स्त्री अपने शरीर में, अपने शरीर में या भोजन में दूसरों को विष मिला कर दे, इसका मतलब वो अगर अपने शरीर में जैसे धीरे धीरे विष का सेवन ले रही है, ब्लड में उसके धीरे थोड़ी थोड़ी मात्रा में जा रहा है, तो विष का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है, वो कन्या विष, विष कन्या कहलाती है, विषैली हो जाती है। उसी तरह से एक सीरियल आता था चंद्रकांता, उसमें जो राजा होता था वो विष का सेवन करता था और वो विषैला होता था। इसका मतलब कि, कि जो भी नुकसानदेह वाली चीज़ें हैं, जो भी असात, अ, अ, अपथ्य चीज़ें हैं, उनका अगर थोड़ी थोड़ी मात्रा में बॉडी में इंजेक्ट कराया जाए तो वो धीरे धीरे बॉडी एडजस्ट कर जाती है, उसी को हम लोग ओक साथ में कहते हैं। या छोटा एक सिंपल एग्जांपल बताएं कि जैसे हम लोग साउथ में चले जाएं, हम लोग को सिंपली खाने में रोटी, चावल, दाल, सब्जियां ये सब पसंद है, लेकिन साउथ में अब जाएंगे तो वहाँ पर सिर्फ चावल का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, गेहूँ नाम मात्र का प्रोडक्शन होता है। तो आपको जो भी चीज़ खाने पीने को मिलेगा वो सब कुछ चावल के आटे से बने हुई चीज़ें मिलेंगी। तो आप अगर शुरू शुरू में तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन वहीं रहना है तो धीरे धीरे आप उसको ओक साथ में हो जाएंगे, एडजस्ट कर जाएंगे। उम्मीद है कि आप यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद चक्रपाणि ने Upyokta का जो तात्पर्य या अर्थ लिया है वो क्या लिया है, आहार ग्रहण करने वाले पुरुष से है। तो सिंपल यहाँ पे भी कहा गया है, चर, चक, चरक ने भी बोला है, चक्रपाणि ने भी वही बोला है कि Upyokta का अर्थ आहार ग्रहण करने वाले पुरुष से है, जो ओक सात्म की अपेक्षा करता है। निरंतर अभ्यास के द्वारा कोई भी द्रव्य सात्म हो जाता है, चाहे वह पथ्य हो चाहे अपथ्य हो। इसका मतलब हम लोगों ने पहले भी बात कर दिया कि लगातार अभ्यास के द्वारा कोई भी चीज़, अपथ्य चीज़ या जो हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं है वो भी हमारे लिए बॉडी में एडजस्ट हो जाती है। इसका मतलब लगातार अभ्यास के द्वारा हम भी हम अपथ्य चीज़ों को कहीं ना कहीं यूज कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद।